सब्सकार में पिंटू शिंग्यादव आप सभी का स्वागत करते हैं निवस लाइफ में दोस्तो उत्तरपदेश में बिधान सबाद चुनाओ बीतने के बाद जिस तरीके से योगी सरकार का लगतार बुल्डोजर चल रहा है तो वहीं जो योगी की प्रिसासनिक बेवत्ता है जो लाइएंड ओर्डर है वो भी जादा अब स्ट्रिक्ट नजर आ रहा है और हर वो मामला जिसको लेकर कोट में पेंच फसा हुआ है उसके भी अब जो चीजे जो प्रोसेस है वो काफी जादा तेजी से हो गया है और इससे बीच एक और बड़ी खबर उत्तर परदेश की राजनीती से आ रहे दरशल बात करें तो आजम गर्षे बड़ी खबर है कि पूर्वव बिधायक सीपू हत्याकाण मामले में कुख्यात कुंटू सिंग को आजीवन कारवास मिल गई है तरशल मामला क्या है पूरी ज़ानकारी में आपको बताऊंगा 9 जुलाई 2013 को पूर्व बिधायक सर्वे सिंग और सीपू सिंग की जियन पूर कस्वा इस्तित उनके आवास के सामने ही 22 सवार बदमासों ने गोली मार कर हत्या कर दी मंगलवार को कोटने धुर्व सिंग सहित सभी नव दोसियों को आजीवन कारवास शुनाई है पूर्व बिधायक सर्वे सिंग शीपू हत्या कारण में मंगलवार को अदालत ने अपना फैसला सुना दिया और पिछले मंगलवार को नयायधिस रामानंद ने कोख्या धुर्व सिंग कुंटू समेत 9 अभियुत्तों को दोश शीद कर दिया बारतारी को फैसला सुनाया जाना था लेकिन फिर इसकी तारीक आगे बढ़ा दी गई थी मंगलवार को कोट ने धुर्व सिंग सहित 9 दोशियों को आजीवन करवास की सजा सुनाई बताते चलें कि उने जुलाई 2013 को पूर्व विधायक सर्वे सिंग और सिपू सिंग की जियनपूर कस्पाई सिथ उनके आवास के सामने ही बाइक सवारों ने गोली मार कर हत्यागर दे थी इस मामने में पूर्व विधायक के भाई ने जियनपूर कोतवाली में कोख्या धुर्व कुमार सिंग और कुंटु सिंग समयते के खिलाब तहरे रिथी चेक अभी फरार हैं और इनकी फाइल भी अलग कर दी गई है एक आरोपी गिर्धारी उर्फ कनहिया मुकदमा के दवरान मुठ भेड में माराजा चुका है सेस बचे नव आरोपी उ में शामिल कुख्या धुरूर शिंग उर्फ कुंटू, मृतुंजे सिंग, तिनेज सिंग, उर्फ रंपत, शिव प्रेकास, उर्फ प्रेकास, राजेंदर यादो, शंगराम, शिंग दूर्ग, बिजे, मुहम्मद रिजवान, तथा बिजे यादो क मंगलवार को कोट ने, आज ही वन कारवाश की सजा सुना दी, तो अप्डेट था मुझे लगा आप सभी को बता देन अची, तो अप्डेट कैसा लगा जरूर बताईएगा, धन्यवाद.